हेलो दोस्तों, Radhika Mobile Repair में आप लोग का स्वागत है। आज मेरे पास में पावर बैंक है एम आई का, जो कि कस्टमर ने बताया कि ये गिर गया था, उसके बाद में चार्ज लेना बंद कर दिया है, यानी मोबाइल चार्ज नहीं होता है पर ये पावर बैंक चार्ज होता है। तो आप लोग को दिखाते भी हैं चेक करके कि चार्जिंग, मोबाइल चार्जिंग हो रहा है या नहीं हो रहा है, आप लोग देखिए। और जो हमारे नए दोस्त देख रहे हैं, सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा कर में सेट कर दीजिएगा। देखिए चार्जिंग शो नहीं कर रहा है मोबाइल और power bank out, power bank से आउटपुट नहीं निकाल रहा है। देखिए आप लोग को ऑन करके भी दिखाते हैं। और देखिए चार्ज है, पावर बैंक पूरा चार्ज है, थ्री पॉइंट है और एक पॉइंट नहीं है, यानी चार्ज है। इतना में चार्ज मोबाइल लेना चाहिए पर ले नहीं रहा है। देखिए तो आप लोग पूरा वीडियो देखिए, स्टेप बाय स्टेप से आप लोग को बताएंगे चेक करके कहाँ से क्या फॉल्ट है और रिपेयर करेंगे। देखिए दोनों से भी आउटपुट नहीं निकाल रहा है। देखिए ऑन है, पावर बैंक ऑन है, फिर भी ये मोबाइल चार्ज नहीं कर रहा है। तो सबसे पहले इसको बोर्ड को बाहर निकालेंगे। तो दो स्क्रू लगा हुआ है, इसको भी ओपन करेंगे और चेक करेंगे। सबसे पहले देख लेते हैं आउटपुट तक ये वोल्टेज कर रहा है कि नहीं कर रहा है, कहाँ तक पहुँच रहा है। देखिए वोल्टेज तो बता रहा है, यानी वोल्टेज बता रहा है। तो देखते हैं कहाँ से कहाँ तक इसका वोल्टेज मिल रहा है। सबसे पहले इस क्लिप को बाहर निकाल लेते हैं। तो आप लोग पूरा वीडियो देखिए, इसमें अच्छी तरह से बताएंगे और रिपेयर करके भी दिखाएंगे। इस ग्रुप को बाहर निकाल लेते हैं सबसे पहले, उसके बाद में ये बोर्ड को बाहर निकालेंगे और देखते हैं कहीं दिक्कत तो नहीं है।
सबसे पहले ये दोनों को रिसोल्व कर लीजिएगा, चारों लेगर को अच्छी तरह से रिसोल्व कर दीजिएगा, क्योंकि गिरने के बाद में ये सब भी झटका लग जाने से क्रैक हो जाता है, पता नहीं चलता है। इसके वजह से भी शायद चार्ज नहीं ले सकता है। अच्छा, अच्छी तरह से दोनों को रिसोल्व कर दीजिएगा सोल्डरिंग आयरन की मदद से। उसके बाद में एक साइड बचा है, इधर भी सोल्डरिंग कर देते हैं अच्छी तरह से कर लीजिएगा। आप लोग भी इस तरह का प्रॉब्लम आए यानी स्टेप बाय स्टेप चेक कर लीजिएगा। हम तो चेक कर लिए हैं, यहाँ तक आउटपुट मिल रहा है तो आप लोग को बताएंगे कहाँ तक आउटपुट मिल रहा है और कहाँ से प्रॉब्लम है। सबसे पहले ये गिरा होगा तो यहाँ ये फेविक्विक से भी इसको अच्छी तरह से बैक साइड में रब रहता है, प्लास्टिक का रहता है, वो थोड़ा अलग दिख रहा था, तो दोनों को भी चिमटी से दबा के इसको फेविक्विक डाल दीजिए और जो निकला हुआ है इसको थोड़ा दबा दीजिएगा। लॉक है ये, ये पीछे साइड का लॉक रहता है, वो पकड़ के रखेगा ये। अच्छी तरह से फेविक्विक डाल दीजिएगा। इसको चेंज भी कर सकते थे क्योंकि चार्जिंग का ये सेक्शन है, चेंज कर सकते हैं। बहुत से चार्जर में बिगड़ा हुआ टूटा हुआ चार्जर में, और ये सोल इसको वायर लीजिएगा, ये कॉयल वाला जो मोटा रहता है, क्योंकि जम्पर वायर पतला रहता है वो जल्दी उड़ जाएगा, तो अच्छी तरह से छील लीजिएगा। ये पंखे में यही वायर लगता है और रंगा लगा दीजिएगा। कहाँ कहाँ इसमें हम सोल्डरिंग कर लिए, वीडियो लंबी हो जाती है इसीलिए सोल्डरिंग कर लिए हैं। आप लोगों को बताते हैं कहाँ कहाँ सोल्डरिंग किए हैं। देखिए इधर वाला में ग्राउंड और पॉजिटिव दोनों में किए हैं और फर्स्ट वाला में सिर्फ पॉजिटिव में जम्फर किए हैं। देखिए यहाँ किए हैं और आगे वाला में भी एक पॉजिटिव में कर दिए हैं जम्फर। देखिए प्रॉपर इसमें नहीं मिल रहा था करंट। देखिए एक सामने वाला में किए हैं और ग्राउंड में भी किए हैं और फर्स्ट वाला में पॉजिटिव में भी जम्फर कर दिए हैं।
अब इसमें देखते हैं चार्ज लगा के चार्ज होता है कि नहीं होता है। उससे पहले थोड़ा साफ़ कर लेते हैं। इसका यही क्रैक हो गया था दोनों, यहाँ तक वोल्टेज प्रॉपर नहीं मिल रहा था, टूट गया था। तो देखते हैं क्या चार्ज लेता है या नहीं लेता है, आप लोग भी देखिए, क्योंकि आपके सामने जो भी काम किए हैं आपके सामने काम किए हैं। देखिए चार्जिंग ले लिया है पर आप लोग को नहीं दिख, दिख रहा है। देखिए दूसरी वाला में लगाते हैं, चार्जिंग ले रहा है, पर चलिए एक बार मोबाइल को ऑफ करके दिखाते हैं। ऑफ में तो दिखेगा अच्छी तरह से। देखिए मोबाइल को ऑफ कर दिए, आप चेक करते हैं, दिखाते हैं, लगा दिए। देखिए चार्जिंग शो कर गया, यानी चार्जिंग लेने लगा दोस्तों। तो इसी तरह से स्टेप बाय स्टेप से चेक कीजिएगा कहाँ से कहाँ तक वोल्टेज आउटपुट निकल नहीं रहा है, चेक करके इसी तरह से रिपेयर कीजिएगा। देखिए दूसरे वाले में भी लेने लगा, इसमें भी शो करने लगा। देखिए तो इसी तरह से आप लोग चेक करके रिपेयर कीजिएगा। दोस्तों मेरा वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा कल में सर्च कर दीजिएगा न्यू वीडियो पाने के लिए। जय हिंद, जय भारत।